Hello guys, welcome to my new vlog. उम्मीद है आप सब लोग अच्छे से होंगे और मैं आ गई हूँ आज आप सब लोगों को लेकर अपने इस नए व्लॉग में, जहाँ की हम एक स्पेशल जगह पे जाने वाले हैं जो कि है लोकेटेड Bhaderwah में ही। लेकिन अमेजिंग बात यह है कि बहुत सारे भदरवाहियों को इस अमेजिंग सी जगह के बारे में कोई भी नॉलेज नहीं है और हम लोग सब आ गए हैं यहाँ पर आपको ये अनएक्सप्लोर्ड सी जगह दिखाने के लिए, जहाँ पर भी बहुत सारी नेचर की खूबसूरती के साथ साथ बहुत सारा अच्छा मौसम भी है, जैसे कि ये बादल, ये सूरज, ये हवाएं, ये सब हैं यहाँ पर और हम लोग आ गए हैं यहाँ picnic के लिए। और गाइज़ यहाँ पर हो रही है मेहनत आग जलाने के लिए और आग जल चुकी है। तो आप सोच रहे होंगे कि आग क्यों जलाई, वो इसलिए क्योंकि हम picnic पे आए हैं। पहाड़ों में picnic हो और मैगी ना हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो हमारा जो ऑब्वियसली सबसे हाईलाइट ऑफ the day है वो तो मैगी ही रहेगी। और आप सब लोग ये भी सोच रहे होंगे कि ऐसी कौन सी जगह है जो अनएक्सप्लोर्ड है Bhaderwah जैसे टूरिस्ट स्पॉट पे, तो ये जगह है हमारे हॉस्टल के बिल्कुल सामने और ये जगह बहुत ही खूबसूरत है, बिल्कुल पहाड़ों के बीचों बीच, दरिया के किनारे। और यहाँ पर जो हवाएं हैं, जो वादियाँ हैं, जो पेड़ हैं, जो हरियाली है, उस सब से आपका इतना अच्छा डिजिटल डिटॉक्स होता है कि मैं आपको बता नहीं सकती। ये देखिए यहाँ पे हम पेड़ों को भी एक्सप्लोर कर रहे हैं, तो पेड़ों में ही फूल भी हैं और कांटे भी हैं। जैसे इस दुनिया में अच्छे भी हैं और बुरे भी हैं, वैसे ही सब कुछ एक ही साथ नेचर में रह है हमारे पास। और मैगी बन के तैयार है और यहाँ पे मैं मैगी कर रही हूँ अपने दोस्तों में डिस्ट्रीब्यूट, क्योंकि मैं इनमें थोड़ी बड़ी हूँ तो इन्होंने मुझे ये ज़िम्मेवारी सौंपी हुई है। और यहाँ पर मैं देखते हुए कि किसी को कोई कम या ज़्यादा मैगी ना हो जाए, क्योंकि picnic में शांति बनी रहनी चाहिए, क्योंकि हम शांति के लिए ही तो picnic आए हैं। तो इसी के साथ मैं अब आप लोगों को ले चलती हूँ एक ऐसी जगह पे जो कि है इस जगह की स्पेशलिटी, जो कि इस जगह की खूबसूरती को चार चांद लगा देता है। वो है यहाँ पर ये नदी जो इन पहाड़ों की गोद में इनके बीचों बीच होते हुए गुजरती है, लहराती, बल खाती, इठलाती, झूमती हुई नदी। और इस नदी को हम कहते हैं नीरू रिवर और ये है the mighty Chenab की ट्रिब्यूटरी। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि समर्स आ चुकी हैं और Bhaderwah में भी जो मौसम है वो थोड़ा सा टेम्परेचर हाई हो चुका है, तो हम आ गए हैं इस नदी में इंजॉय करने और मौसम का नज़ारा लेने, लुत्फ़ उठाने। और यहाँ पर कुछ फ़ोटोज़ लेना तो इम्पोर्टेंट ही है क्योंकि picnic है। और व्यू देखिए आप यहाँ पर कितना अच्छा है। बहुत ही मेहनत और मशक्क़त से मैंने यहाँ पर फिर से आग लगाई है। ओ ओ, आग लगाई नहीं है, आग जलाई है। और व्यू हो, picnic हो और चाय ना हो, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। तो ये मैंने अपने आप को खुद ही थोड़ा सी स्टैंडिंग ओवेशन दे दी क्योंकि कोई तो देगा नहीं। तो जब तक हमारी चाय बन के तैयार होती है, मैं आप लोगों को इस लोकेशन के बारे में बताती हूँ ताकि जब भी आप लोग अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ यहाँ आएँ तो इस जगह पर आना ना भूलें। तो Bhaderwah में जो गर्ल्स हॉस्टल है उसके सामने से जब आप जाएंगे तो बहुत सारे आपको ओपन फील्ड्स दिखेंगे, उन सबको क्रॉस करते हुए, कुछ पहाड़ों से ऊपर नीचे उतरते हुए धीरे धीरे जब आप नीचे पहुंचेंगे तो आपको दिखेगी ये खूबसूरत नीरू नदी और ये हसीन सी जगह। और इस जगह पर आपको ज़रूर आना है फॉर टू रीज़न्स। पहला रीज़न तो ये है कि यहाँ पर आपको बहुत ही कम लोग मिलेंगे, लगभग ना के बराबर। तो अगर आप सिटी लाइफ की हसल बसल से एक रिलैक्स और एक सेरेनिटी को एक्सपीरियंस करना चाहते हैं नेचर में और हमारी ही तरह चाय के साथ चीयर्स करके इंजॉय करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको ज़रूर आना है। और दूसरी बात, इस जगह पर आने की सबसे ज़्यादा अच्छी बात यह है कि आपको जो है नेचर के साथ एक कांटेक्ट ऐसा मिलेगा, क्योंकि हम लोग आजकल अपनी लाइफ में इतने बिज़ी हो गए हैं कि हम नेचर को टाइम नहीं दे पाते हैं। तो हम जैसा मैं आपको बता रही थी कि ये लोकेशन कहाँ है, तो आप देख सकते हैं कि हम लोग इतने सारे पहाड़ों को क्रॉस करके पहुँचे हैं और रास्ते में हमें ये चींटियाँ, ये पहाड़, ये कुछ शीप्स, कुछ गोट्स, कुछ ऐसे एनिमल्स भी मिले हैं। तो हम एकदम रॉ जैसी जगह पे आ गए हैं जहाँ पर सिर्फ नेचर है और इंसान और इंसान की इंटरप्शंस और ह्यूमन दुख नहीं है। तो और आपसे ये भी मैं उम्मीद करूँगी कि अगर आप इतनी खूबसूरत जगह पे जा रहे हैं तो जो भी आप खाते हैं, जो भी आप यूज़ करते हैं, उसको अच्छे से डिस्पोज ऑफ करें, ताकि नेचर भी खुशी हो कि कुछ ढंग के ही इंसान आए थे, गंद डालने वाले नहीं आए थे। और ये फ्रॉग जैसे उछल उछल के जा रहा है, आप भी उछल उछल के इस जगह पे पहुँच सकते हैं इसका मज़ा लेने के लिए। और यहाँ पे हमें मिला है ये स्ट्रॉबेरी जैसा फ्रूट, जो कि स्ट्रॉबेरी नहीं है, कुछ लोग कह रहे हैं कुछ जहरीला सा फ्रूट है, अब हमें सर्टन नहीं है। और यहाँ हम पहुँचे इस पत्थर पे जहाँ पर हमें लगा कि कुछ पोजेस दिए जाने चाहिए। और यहाँ पे इन खेतों के और इस व्यू के बीचों बीच खड़े होकर मैं आपको ओवरव्यू दे रही हूँ इस जगह का, ताकि आप लोग भी यहाँ ज़रूर आएँ और कुछ भी मिस ना करें यहाँ की ग्रीनरी और यहाँ का लैंडस्केप। हमें मिला है एक क्यूट सा प्यारा सा डॉग, जिससे हमने बहुत सारी बातें भी की हैं, क्योंकि वो इंटरेस्टेड था हमसे बातें करने में और हम भी इंटरेस्टेड थे, और बहुत सारा प्यार भी किया। और ये देखिए, और इस डॉग ने हमें इंटरेस्टिंगली अकम्पनी किया हॉस्टल से वापस तक, because dogs are known to be the best protectors and guards. तो इन्होंने हमें गार्ड भी किया है और हमारे साथ साथ ही चला हमारे हॉस्टल के रास्ते तक। तो इसी के साथ हम पहुंच चुके हैं अपने हॉस्टल के बिल्कुल पास और हमारा ये व्लॉग होता है यहीं पे ख़त्म। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को ये व्लॉग अच्छा लगा होगा। आप लोग अपने फीडबैक्स मुझे दे सकते हैं कमेंट सेक्शन में। टिल then bye bye, tata, अपना ध्यान रखिए और देखते रहिए हमारे व्लॉग्स।